नागरिक्ता संशोधन एक्ट और एनार्सी के विरोध की चिंगारी गुरुवार को भड़क कर ऐसा शोला बनी कि पूरा देश धूधू कर चलने लगा उत्तर भारत से लेकर दक्षिन भारत तक जगए जगए विरोध प्रदर्शनों ने हिंसक शकल अख्तियार की और हालात संसनी खेज हो गए अब हम आपको विरोध के इसी तांडव की तेज तस्वीरें दिखाने जा रहे हैं भड़क उठी नागरिक्ता बिल के विरोध की आग कानून के दश्मनों ने देश भर में की आग जनी धदक उठे, लखनाओ, एहम्दाबाद और पटना शेहर शेहर आखजनी, शेहर शेहर तोड़ फोर देश भर में सडकों पर उत्रप्रदर्शनकारी कहीं पलिस की चौकिया जली, तो कहीं गारिया बसे जली तो कहीं भायानक पत्राव हुआ देखिए, तांडाओ की 23 तस्वीरे सबसे ज्यादा आखजनी पत्राव और तोड़ फोर का शिकार बना लखनाओ लखनाओ में नागरिक्ता एक्ट के विरोध में सडकों पर उतनी भीड़ने ऐसा तांडाओ मचाया कि हर तरफ अराजकता फैल गई बलवाईों ने जमकर हिंसा की और पुलिस कई घंटों तक बेबस नज़र आई तांडाओ की पहली तस्वीर लखनाओ में पत्राव और हिंसा तहजीब का शेहर लखनाओ गुरुवार को तहजीब का फलसफा भूल गया सडकों पर उतरी भीड़े शेहर के कई लाकों में भारी पत्राव और थोड़पूर की नागरिक्ता एक्ट का विरोध करहे दंगाईयों ने किसी को नहीं बख्षा ना निजी गाडियों को और ना ही सरकारी संपत्ती को इस घटना करम में कई पुलिस कर्मियों के जख्मी होने की भी सूचना है तांड़ों की दूसरी तस्वीर लकनाओं में मीडिया की गाडिया फूंकी तस्वीरों में धूदू कर जलती ओवी वैन को आप साफ देख सकते हैं यह तस्वीर एक गवा है कि पत्थर बाजों और दंगाईयों ने मीडिया को भी नहीं बख्षा नागरिक्ता आक्ट का विरोध कर रही भीर ने मीडिया पर हमला बोल दिया किसी तरह पत्त्रकारों ने तो अपनी जान बचा लिए लेकिन हिंसा पर उतारू भीर ने अपना गुसा गाड़ियों पर निकाला तांड़ाओ की तीसरी तस्वीर लखनव में पीसी आर वैन में आग सिटिजनशिप आक्ट और एनार्सी का विरोध कर रहे प्रदर्शनकारियों के निशाने पर पुलिस थी लेहाजा पुलिस की जो गारी जहां प्रदर्शनकारियों के हत्ते चड़ी वही पर उसे चकनाचूर कर दिया गया भीर का गुसा देख पुलिस से सयम बनाए रखा और किसी तरह से अपनी जान मचाई लेकिन ये तस्वीरे बता रही हैं के प्रदर्शनकारियों के हरकते अब बरदाश्ट से बाहर होती जा रही है तांडाव की चौती तस्वीर लकनाव में पुलिस चौकी पर हमला हिंसक भीर ने लकनाव की हसन गंज चौकी पर भी धावा बोला और चौकी को देखते ही देखते तहस नहस करड़ा चौकी में मौजूद पुलिस कर्मिक किसे तरह भाग कर अपनी जान बचाते नज़र आए लेकिन गुसाई प्रदर्शनकारियों ने चौकी के बाहर खड़ी पुलिस के गारियों और बाइक में पेट्रोल डाल कर उसे आख के हवाले कर दिया तस्वीरों में आप लखनाओ पुलिस के गारियों और बाइक को दूदू कर जलता देख रहे हैं तैन्ड़ों की पाँचवी तस्वीर लखनाओ में प्रदर्शनकारियों पर लाटी चार्ज प्रदर्शनकारियों को हद से बढ़ता देख पुलिस ने सखती की और कई जगहों पर प्रदर्शनकारियों पर बलप्रयोग भी किया गया तस्वीरों में आप पुलिस को समाजवादी पाटी के कार्य करताओं पर लाटी भांचते देख रहे हैं नागरिक्ता बिल के खिलाफ सड़कों पर उत्रे समाजवादीयों की पुलिस ने अच्छे से खबर लिए हलागि समाजवादी पाटी का विरोध प्रदर्शन लगातार पुलिस की नाक पे दम करता रहा तांडाओ की छटवी तस्वीर संबल में सारजनिक संपत्ति में आखजनी संबल में भी प्रदर्शन कारियों की भीड हिंसा पर उतराई भीड ने शेहर के कई हिस्सों में आखजनी की और सरकारी और निजी संपत्तियों को नुकसान पहुँचाया भीड ने एक बस को भी आक्या हवाले कर दिया उग्र भीड ने शेहर के कई हिस्सों में पुलिस पर पत्राव भी किया इन सब के वज़ा से एस्थानिये पुलिस प्रशासत परिस्तितियों से जूचता नजर आया तांडाओ की स्तात्वी तस्वीर संबल में पुलिस की गारियों में तोड़ फोड़ संबल में हालात उस वक्त संगीन हो गया जब प्रदर्शन कारियों ने पुलिस पर हमला बोल दिया प्रदर्शन कारियों के शिकंजे में एक पुलिस की गारी भी भी फंच पर जिससे हिंसक भीर ने तोड़ फोड़ कर चकना चूर कर दिया तंड़व की आठवी तस्वीर संबल में हिंसक भीर का पत्राओ संबल में प्रदर्शन कार्यों की भीर ने जम कर पत्राओं किया नागरिक्ता बिल्के विरोध में सबकों पर उत्री भीर ने शेहर के हालाथ संसनी खेज बना दिया इस पत्राओं में पुलिस वालों समेथ कई लोगों के जख्मी होने के खबर है तस्वीरें बता रही हैं कि इंसक भीड को ना कानून का धर्था और ना ही पुलिस का तांड़ों की नौवे तस्वीर पटना में भारी तोड़ फोड और आगजनी पटना में भी हालाच उस वक्त बेकाबू होगे जब प्रदर्शनकारियों की भीड ने हिंसा का रास्ता अख्तियार कर लिया भीड ने शेहर के कई लाकों में जम कर तोड़ फोड की इतना ही नहीं गुसाई भीड ने टाइरों को भी आग लगाकर सरकों में डाल दिया ताकि रास्ता बंद किया जा सके हिंसा की वजह से पटना में दैश्रत का माहौल बना हुआ तैंडव की दस्वी तस्वी एहमदाबाद में प्रजशन कारियों पर लाटी चार्ज एहमदाबाद में भी प्रजशन कारियों की भीर अच्छानक हिंसा खोटी इसके बाद वो शेहर में तोड़ करने लगी बाजार बंद होने लगी इसी सब के बीच हालात बिगरते देख पुलिस सकती की और बवालियों पर लाटिया भाज़ेगे तस्वीरों में आप भी देख सकते हैं कि अहमदाबाद में पुलिस कैसे पत्राव करने वाले को दोड़ा दोड़ा कर पीप रही है नागरित्ता संशोधन बिल का विरोध करने वाले प्रदर्शन कारियों ने देश के अलग अलग शहरों में भारी तांडव मचाया इस तांडव का शिकार आम लोग भी बने पुलिस भी बनी और मीडिया भी अब हिंसा के बाद पुलिस उपदर्वियों की पहचान में जुटकई है तांडव की ग्यारहवी तस्वीर मत्रव में प्रदर्शन कारियों की गिरफतारी मत्रव में भी नागरिक्ता एक्ट का विरोत कर रहे लोग जब हिंसा करने लगे तो पुलिस नोंने गिरफतार कर दिया तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि पुलिस बड़े पैमाने पर लोगों को गिरफतार कर रही है दरह सल यो जुनागरिक्ता एक्ट के संसुधं के मांग कर रही है इसलिए पुलिस ने समाजवादी पार्टी के कारे करताओं को गिरफतार किया तांड़ाउं की बारहोई तस्वीर अहमदाबाद में पुलिस एहतियात के तौर पर प्रदर्शन कारियों को विरोध प्रदर्शन की अजासत नहीं दी थे बावजूद इसके जब सड़कों पर लोग उत्रे और प्रदर्शन जारी रखा तो पुलिस ने सकते दिखाते हुए इनकी गिरफतारिया शुरू करते हैं तस्वीरों में आप अहमदाबाद में नागरिक्ता कानून का विरोध करने वालों को गिरफतार होते देख रहे हैं तैंडव की तेरहभी तस्वीर दिल्ले में कई मेट्रो स्टीशन पर ताले लगे दिल्ले पुलिस ने सीलंप और हिंसा से सबक लेते हुए गुरुवार को प्रदर्शन कारियों को विरोध प्रदर्शन करने की अनुमती नहीं दी बावजूद इसके दिल्ले में कई जगों पर विरोध प्रदर्शन हुए हाला कि पुलिस ने हैतियात के तौर पर कई मेट्रो स्टीशन और रास्टों को बंद ही रखा तांडव की चौदववी तस्वीर पठना में अनोका विरोध प्रदर्शन हिंसा के बीच गुरुवार को सियासे दे सलकों पर खूब दिखी पठना में पप्पू यादव ने अपने कारिकताओं के साथ बीडिया बांद कर विरोध जटाया इस दोरान पप्पू यादव उनके समर्थकों ने नागरिकता कानून के खलाफ बेडिया पहन रखी थी तांडव की पंद्रहवी तस्वीर प्रयाग राज में प्रदर्शन कारियों की गिरफतारी प्रयाग राज में भी देश के कई हिस्सों की तरह नागरिकता बिल का विरोध जब कर हो रहा है इसलिए सरकार के खलाफ नारेवाजी कर रहे कुछ प्रदर्शन कारियों के यहाँ पुलिस से हिरासफ ने लेगी तांडव की सोलहवी तस्वीर दिल्ले में प्रदर्शन कारियों के गिरफतारी पुलिस के मनाही के बावजूद दिल्ले के मंडी हाउस पर प्रदर्शन कारियों ने विरोध प्रदर्शन किया मौके पर पहुंचे पुलिस से बिना मौका गवार सिटिजन आक्ट के विरोध कर रहे लोगों को गिरिफतार कर दिया तांडाओ के 17 हुए तस्वीर कुशिनगर में जबरदस्त पत्थर बाजी उत्तर प्रदेश के कुशिनगर में उपद्रव्यों नजम का तांडाओ मचाया यहां पुलिस पर भारी पत्थराओ किया गया और सार्जुनिक संपती के साथ साथ लोगों की गाड़ियों में भी तोड़खोड की गई तांडाओ की आठार हुई तस्वीर उपद्रव्यों पर आसू गैस की गोल्य छोड़े गया लखनओ में बिगड़े हालातों के मद्दे नज़र पुलिस को प्रदर्शन कारियों पर बल प्रयोग करना पड़ा पुलिस है आसु गैस की गोले छोड़कर बवाल करने वालों को तेतर बितर करने की कोशिश की साथे पुलिस है कड़ाके के सर्दी में हिंसा कर रही भीड पर वाटर केरन का इस्तवाल भी किया तांड़ों के उन्नीसवी तस्वीर सीम योगी न दंगाईयों पर सक्ति के आदेश दिये उत्तर प्रदेश की राजधानी में लगतार बिकड़ रही कानून निवस्ता के इस्तवी और भीड के हिंसा से निपटने के लिए सीम योगी अदेतनाथ ने DCP और मुक्य सच्चमसे बाच्चीत कर हालातों का जाहिजा लिया साथ ही योगी अदेतनाथ ने पुलिस को बावालियों से सक्ति से निपटने के निपटने के इस्तव दिए है तांड़ों के बीसवी तस्वीर मुंबई में विरोध प्रदर्शन पर बारीक नज़र मुंबई के अगस्त करांती मार्ग में नाकरिक संशोधन बिल के खलाब करीब 20,000 लोग विरोध प्रदर्शन के लिए खटा हुए हाला कि पुलिस के जबर्दस इंतजाम और नाके बंदी की वज़ा से किसी भी तरह के हिंसा नहीं हो कल शुकरवार के मद्दे नज़र भी देश भर के शेहरों में पुलिस जादा एतियाद बरत रही है हमें शामिल लोगों के खिलाफ सक्त कारवाई का मन बना चुकी है इसके लिए पुलिस बाकाइदा रंडीती बना रही है पुलिस की रंडीती में तकनीक के साथ साथ मुखबिरों की भी मदद ली जाएगी पुलिस को पता चल चुका है कि हिंसा की ज्यादतर प्लाइनिंग वाटसेप के जरिये की जा रही है इसलिए वाटसेप पर भी पुलिस की बारीग नज़र बनी हुई है पुलिस की तस्वीर आहमदाबाद में पुलिस प्रदर्शन कारी भीड़े आहमदाबाद में अलग-अलग संगठनों के प्रदर्शन कारीों का विरूर प्रदर्शन आचानक हिंसा को उठा इस दोरान प्रदर्शन कारीों ने पुलिस से भीड़ंत भी की इसके बाद फुलिस को बलप्रयोक करना पड़ा इस जड़ब के बाद इस शेहर के कई हिस्थों से तनाव पहलने की खबरे आई तांडाओ की बाइफ पी तस्वीर लाल कले से अहतियातन कई गिरुफतारिया पुलिस के मनाही के बाद भी दिल्ली में कई जगों पर विरोध प्रदर्शन लाल कले की तरफ मार्च का रही योगेंद रुयादो समेर कई लोगों को हिरासत में भी लिया इन्वी रोध प्रदर्शनों में कहीं हिंसा तो नहीं होगी लेकिन शेहर भर में तनाव बर्करार रहा तांड़ों की 23 तस्वीर 20 दिसंबर को लेकर पुलिस के बुखता इंतिजाम बेज दिसंबर को जुम्मे की नमास के बाद देश के कई शेहरों में हिंसा भड़कने की आशंका है इसी के मद्दे नज़र पुलिस की लोकल इंटेलिजन्स यूनिट्स को सक्रिया कर दिया गया है इसके लावा तमाम शेहरों के सभी समीदन शील इलाकों पर पुलिस को खास निकरानी के आदेश दे दिये गया है दे मंत्रालेक विरोत प्रदर्शनों से बदलते घटना करम पर बारीक नज़र बनाए हुए है तीन नियूस नेशन तो इस खास पेशकस में इतना है लेकिन देश और दुनिया की बाकी तमाम ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप देखते रही नियूस नेशन क्योंकि खबरों का सिलसला यहां पर कभी नहीं थमता